C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है।
पाठ 20 विप्लव गायन, पृष्ठ संख्या 141 कवि कुछ ऐसी तान सुनाओ, जिससे उथल पुथल मच जाए। एक हिलोर इधर से आए, एक हिलोर उधर से आए। सावधान, मेरी वीणा में चिनगारियाँ आन बैठी हैं। टूटी हैं मिजराबें, अंगुलियाँ दोनों मेरी ऐंठी हैं। कंठ रुका है महानाश का, मारक गीत रुद्ध होता है। आग लगेगी क्षण में, हृत्तल में अब क्षुब्ध युद्ध होता है। झाड़ और झंखाड़ दग्ध है, इस ज्वलंत गायन के स्वर से रुद्ध गीत की क्रुद्ध तान है, निकली मेरे अंतर तर से। कण कण में है व्याप्त वही स्वर, रोम रोम गाता है वह ध्वनि, वही तान गाती रहती है कालकूट फणि की चिंतामणि। आज देख आया हूँ जीवन के सब राज समझ आया हूँ, भ्रू विलास में महानाश के पोषक सूत्र परख आया हूँ। रचयिता बालकृष्ण शर्मा नवीन। पृष्ठ संख्या 142 कविता के बारे में। विप्लव गायन जड़ता के विरुद्ध विकास एवं गतिशीलता की कविता है। विकास और गतिशीलता को अवरुद्ध करने वाली प्रवृत्ति से संघर्ष करके कवि नया सृजन करना चाहता है। इसलिए कवि विप्लव के माध्यम से परिवर्तन की हिलोर लाना चाहता है। प्रश्न अभ्यास। कविता से। प्रश्न एक, कण कण में है व्याप्त वही स्वर से लेकर कालकूट फणि की चिंतामणि। इन पंक्तियों में बताइए, वही स्वर, वह ध्वनि एवं वही तान किसके लिए, किस भाव के लिए प्रयुक्त हुआ है? और बताइए, वही स्वर, वह ध्वनि एवं वही तान से संबंधित भाव का रुद्ध गीत की क्रुद्ध तान है, निकली मेरी अंतर तर से। पंक्तियों से क्या कोई संबंध बनता है? प्रश्न दो, इन पंक्तियों का भाव स्पष्ट कीजिए। पंक्तियाँ हैं, सावधान मेरी वीणा में से लेकर दोनों मेरी ऐंठी हैं तक।
कविता से आगे, स्वाधीनता संग्राम के दिनों में अनेक कवियों ने स्वाधीनता को मुखर करने वाली ओजपूर्ण कविताएँ लिखीं। माखनलाल चतुर्वेदी, मैथिली शरण गुप्त और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की ऐसी कविताओं की चार चार पंक्तियाँ इकट्ठा कीजिए, जिनमें स्वाधीनता के भाव ओज से मुखर हुए हैं। पृष्ठ संख्या 143 अनुमान और कल्पना। कविता के मूल भाव को ध्यान में रखते हुए बताइए कि इसका शीर्षक विप्लव गायन क्यों रखा गया होगा। भाषा की बात। एक, कविता में दो शब्दों के मध्य डैश का प्रयोग किया गया है, जैसे जिससे उथल पुथल मच जाए। उथल और पुथल के बीच डैश का प्रयोग किया गया है। दूसरी पंक्ति में कण कण में है व्याप्त वही स्वर। कण और कण के बीच में डैश का प्रयोग किया गया है। इन पंक्तियों को पढ़िए और अनुमान लगाइए कि कवि ऐसा प्रयोग क्यों करते हैं। दो, कविता में कॉमा, पूर्ण विराम आदि जैसे विराम चिन्हों का उपयोग रुकने, आगे बढ़ने अथवा किसी खास भाव को अभिव्यक्त करने के लिए किया जाता है। कविता पढ़ने में इन विराम चिन्हों का प्रभावी प्रयोग करते हुए काव्य पाठ कीजिए। गद्य में आमतौर पर है शब्द का प्रयोग वाक्य के अंत में किया जाता है, जैसे देशराज जाता है। अब कविता की इन पंक्तियों को देखिए। कण कण में है व्याप्त से लेकर वही तान गाती रहती है तक। इन पंक्तियों में है शब्द का प्रयोग अलग-अलग जगहों पर किया गया है। कविता में अगर आपको ऐसे अन्य प्रयोग मिलें तो उन्हें छांट कर लिखिए। तीन, इन पंक्तियों को ध्यान से सुनिए। पंक्तियाँ हैं, कवि कुछ ऐसी तान सुनाओ से लेकर एक हिलोर उधर से आए तक। इन पंक्तियों के अंत में आए, जाए जैसे तुक मिलाने वाले शब्दों का प्रयोग किया गया है। इसे तुकबंदी या अंत्यानुप्रास कहते हैं। कविता से तुकबंदी के और शब्द या पद छांट कर लिखिए। तुकबंदी के इन छांटे गए शब्दों से अपनी कविता बनाने की कोशिश कीजिए।
पाठ समाप्त। पृष्ठ संख्या 144 शब्दकोश। यहाँ आपके लिए एक छोटा सा शब्दकोश दिया गया है। इस शब्दकोश में वे शब्द हैं जो विभिन्न पाठों में आए हैं और आपके लिए नए हो सकते हैं। किसी किसी शब्द के कई अर्थ भी हो सकते हैं। पाठ के संदर्भ से जोड़कर आप यह अनुमान खुद लगाएँ कि कौन सा अर्थ ठीक है। आप देखेंगे कि शब्द के अर्थ से पहले विभिन्न प्रकार के अक्षर संकेत दिए गए हैं। इन संकेतों से हमें शब्दों की व्याकरण संबंधी जानकारी मिलती है। यहाँ दी गई सूची की मदद से आप इन अक्षर संकेतों को समझ सकते हैं। संकेतों की व्याख्या इस प्रकार है। अ यानी अव्यय, क्री यानी क्रिया, संग यानी संज्ञा, पु यानी पुल्लिंग, स्त्री यानी स्त्रीलिंग, अक्री यानी अकर्मक क्रिया, सक्री यानी सकर्मक क्रिया, वि यानी विशेषण, फा यानी फारसी। अतिशय अर्थात बहुत विशेषण है। अधित्यकाएँ अर्थात पहाड़ के ऊपर की समतल भूमि यानी टेबल लैंड स्त्रीलिंग है। अप्रतिभ अर्थात अन्यमनस्क, उदास, निराश या हतप्रभ विशेषण है। आकृष्ट यानी आकर्षित विशेषण है। आजानुलंबित केश अर्थात घुटनों तक लंबे बाल विशेषण है। आर्त क्रंदन अर्थात दर्द भरी आवाज़ में रोना पुल्लिंग है। आवन अर्थात आना सकर्मक क्रिया है। आविर्भूत अर्थात प्रकट या उत्पन्न विशेषण है, संज्ञा भी है। इंद्रनील अर्थात Neelkanth मणि, नीलम, नीलमणि, इंद्र का प्रिय रत्न पुल्लिंग है। इल्ली अर्थात तितली के बच्चों का अंडे से निकलने वाला बाद का रूप, ये स्त्रीलिंग है।
उचारय, अर्थात उच्चारण करना, सकर्मक क्रिया है। उन्मुक्त, अर्थात बंधन रहित, स्वतंत्र। विशेषण और संज्ञा। उपत्यकाएँ, अर्थात पहाड़ के पास की भूमि, तराई, घाटी। स्त्रीलिंग। उमग्यो, अर्थात उमड़ना, क्रिया है। कटुक, अर्थात कड़वी या कटु, विशेषण और संज्ञा है। उरिन, यानी ऋणमुक्त, विशेषण है। पृष्ठ संख्या 145 कर्कश, अर्थात कठोर, उग्र, विशेषण है। कर्णवेध, अर्थात कान छेदने का संस्कार या रस्म, विशेषण है। कार्तिकेय, अर्थात कृत्तिका नक्षत्र में उत्पन्न शिव के पुत्र, देवताओं के सेनापति। संज्ञा है। कुब्जा, अर्थात कुबड़ी, कंस की एक कुबड़ी दासी जिसकी टेढ़ी पीठ कृष्ण ने सीधी की थी। ये विशेषण, स्त्रीलिंग और संज्ञा है। केका, अर्थात Mor की बोली, स्त्रीलिंग और संज्ञा है। क्रूर, अर्थात निर्दय, हिंसक या कठोर, विशेषण और संज्ञा। क्वार, अर्थात आश्विन महीने का नाम, ये विशेषण है। क्षीण, अर्थात दुर्बल, पतला, विशेषण। गुरूर, अर्थात गर्व, घमंड, पुल्लिंग और अव्यय। घाम, अर्थात धूप, पुल्लिंग। घेऊर, अर्थात ताल में उपजने वाली घासें, स्त्रीलिंग। चंचु प्रहार, अर्थात चोंच से चोट करना। चिकोटी, अर्थात चुटकी, स्त्रीलिंग। छंद, अर्थात वर्ण, मात्रा, यति आदि के नियमों से युक्त वाक्य, अभिलाषा, इच्छा, अभिप्राय। पुल्लिंग। डोगर, अर्थात टीला, पहाड़ी, पुल्लिंग। तजी, अर्थात तजना या छोड़ना, सकर्मक क्रिया। तरबतर, अर्थात लथपथ, डूबे हुए। विशेषण।
तुषार, अर्थात बर्फ़, हिम का टुकड़ा। संज्ञा। थामना, अर्थात पकड़ना। सकर्मक क्रिया। दस्तूर, अर्थात तरीका, रीति। फारसी, दामिन, अर्थात दामिनी, बिजली, स्त्रीलिंग, दुकेली, अर्थात जो अकेली न हो, जिसके साथ कोई और हो। विशेषण, द्युति, अर्थात चमक, स्त्रीलिंग, संज्ञा। द्विशाखा, अर्थात दो शाखाएँ। विशेषण, धकियाने, अर्थात धकियाना, धक्का देना, सकर्मक क्रिया। नवागंतुक, अर्थात नया नया आया हुआ या नया अतिथि। विशेषण, निकसार, अर्थात निकास, निकलने का द्वार या मार्ग। पुल्लिंग, निश्चेष्ट, अर्थात बिना प्रयास के चेष्टा रहित अचेत संज्ञा। निषेध, अर्थात नकारना, मना करना, अकर्मक क्रिया। पक्षी शावक, अर्थात Chidiya का बच्चा। पुल्लिंग संज्ञा। परकाज, अर्थात उपकार, दूसरे का काम। विशेषण, पिंजरबद्ध, अर्थात पिंजरे में बंद। विशेषण, संज्ञा। पुनरुद्धार, फिर से ऊपर उठाना, दोबारा उद्धार करना, अकर्मक क्रिया। प्रतिदान, अर्थात बदले में। पुल्लिंग। फोकट, अर्थात मूल्य रहित, मुफ़्त। विशेषण, बंकिम, अर्थात बांका, टेढ़ा। विशेषण, बंधुर, अर्थात मुकुट। पुल्लिंग, संज्ञा। बदरिया, अर्थात बादल, स्त्रीलिंग। बदहवास, अर्थात घबराया हुआ। विशेषण, बलिहारी, अर्थात निछावर होना, स्त्रीलिंग। बारहा, अर्थात बार बार, अनेक बार। अव्यय, फारसी। भद्द, अर्थात उपहास, बुरी दशा। स्त्रीलिंग। भावभंगी, अर्थात हाव भाव विशेषण, मंद्र, अर्थात सुस्त, गंभीर, धीमा। विशेषण, संज्ञा।
मारजारी अर्थात मादा बिल्ली, स्त्रीलिंग। मुदित अर्थात प्रसन्न। विशेषण। मुजी अर्थात कंजूस। अव्यय विशेषण। मृदुल अर्थात कोमल। पुल्लिंग। मेह अर्थात मेघ बादल। पुल्लिंग। मेहा अर्थात मेघ। पुल्लिंग। पृष्ठ संख्या 146। नागरमोथा, साई, वन प्याज अर्थात खेतों में उपजने वाली घासों के नाम। पुल्लिंग। विज्ञापित अर्थात विज्ञापन में दिखाया गया। विशेषण। विनिहित अर्थात रखा हुआ। विशेषण। विशूचिका अर्थात संक्रामक रोग, हैजा, चेचक। स्त्रीलिंग। विस्मय अर्थात आश्चर्य। विशेषण। व्यसन अर्थात बुरी आदत। पुल्लिंग संज्ञा। शरद अर्थात वर्षा के बाद और शिशिर ऋतु के पहले की ऋतु। विशेषण। संकीर्ण अर्थात संकरा, छोटा, संकुचित। विशेषण संज्ञा। संगमरमर अर्थात एक सफेद पत्थर जो इमारतों में लगाया जाता है। मुख्य रूप से राजस्थान में मकराना में पाया जाने वाला एक सुंदर पत्थर संगमरमर। पुल्लिंग। संभ्रांत अर्थात कुलीन, अच्छे कुल का। विशेषण। संशय अर्थात आशंका, संदेह। विशेषण। सचही अर्थात संचय, जमा करना। सकर्मक क्रिया। सबद अर्थात शब्द। पुल्लिंग। सरवर अर्थात नदी। पुल्लिंग। सरसब्ज अर्थात हरा भरा। विशेषण। सरसाम अर्थात सिहरन और कंपकंपी के साथ बच्चों को होने वाला बुखार। पुल्लिंग। साफा अर्थात एक तरह की पगड़ी जो कुछ अधिक ऊंची होती है। पुल्लिंग। साहबी ठिकानों अर्थात समृद्ध या अमीर लोगों के घर। विशेषण। सीत अर्थात ओस के कण, शरद ऋतु।
स्त्रीलिंग। सुजान अर्थात बुद्धिमान, पुल्लिंग। सुना अर्थात सुनना, सकर्मक क्रिया। सुरम्य अर्थात मनोहर, अतिरमणीय या सुंदर स्थान। विशेषण, संज्ञा। सुहावन अर्थात सुंदर। विशेषण। सुमो अर्थात जापानी पहलवान, पुल्लिंग। स्तबक अर्थात फूलों का गुच्छा, पुल्लिंग, संज्ञा। स्थिर अर्थात गतिरहित, अचल। विशेषण। स्नेह सिक्त अर्थात प्रेम से भरा हुआ, स्नेह से भीगा हुआ। विशेषण। स्मृति अर्थात याद, सकर्मक क्रिया। स्वपन अर्थात स्वप्न, सपना। पुल्लिंग। हर्ष गदगद अर्थात प्रसन्नता से भरा हुआ। पुल्लिंग, संज्ञा। होड़ा होड़ी अर्थात प्रतिस्पर्धा, दूसरे से आगे बढ़ जाने की चाह। स्त्रीलिंग। शब्दकोश समाप्त।
वसंत भाग दो। अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.